Shubman Gill Indian team के उभरते सितारे। शुभमन ने जिम्बाब्वे के खिलाफ तीसरे वनडे में शतक जड़ कई सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिए। शुभमन ने बयासी बॉल में अपनी सेंचुरी पूरी की और भारत को 290 के करीब पहुंचाया। इस टारगेट को चेस करते हुए जिम्बाब्वे की टीम दो सौ छिहत्तर रन तक ही पहुंच पाई। सेंचुरी के बाद शुभमन को मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द सीरीज भी चुना गया। इसके बाद शुभमन ने कुछ दिलचस्प बातें कही। पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में शुभमन ने कहा, मैं अपनी डॉट बॉल प्रतिशत कम करने की कोशिश कर रहा था। मैं गैप्स में शॉट खेलने की कोशिश भी कर रहा था। जब मैं बैटिंग करने गया तब उनके कुछ बॉलर्स अच्छी बॉलिंग कर रहे थे। उस दौर को पार करना ज़रूरी था। जब हम सेटल हो गए तब मैं समझ गया कि अब हम अटैक कर सकते हैं। बैट बहुत शानदार था, इसलिए मैंने पचासे के बाद उसे बदल दिया क्योंकि मैं उसे बचा कर रखना चाहता हूँ। सेंचुरी लगाना स्पेशल था। मैंने तीन बार नाइन्टी प्लस के स्कोर बनाए हैं, लेकिन सेंचुरी मारना चाहता था। शुभमन ने आगे कहा, इस टीम में खेलना अच्छा है, प्लेयर्स कमाल के हैं, एक टीम के साथ खेलना और वक्त बिताना अच्छा रहता है। मेरे पिता मेरे कोच रहे हैं। मुझे दूसरे वनडे में आउट होने के बाद उन्होंने ही मेरी क्लास लगाई थी। ये शतक मैं उन्हें ही डेडिकेट करना चाहता हूँ। आपको बता दें कि मैच में क्या कुछ हुआ। भारत ने जिम्बाब्वे के खिलाफ टॉस जीतकर बैटिंग करने का फैसला लिया था। तिरसठ रन की साझेदारी तब टूटी जब ब्रैड एवंस ने केएल राहुल को चलता कर दिया। इसके बाद क्रीज पर आए Shubman Gill. शुभमन ने आते ही अपने शॉट्स खेलने शुरू कर दिए और रन रेट की रफ्तार को बनाए रखा। शिखर धवन के आउट होने के बाद ईशान किशन ने शुभमन का साथ निभाया। किशन ने इकसठ गेंदों में पचास रन की पारी खेली। इसके बाद वो ना चाहते हुए बदकिस्मती से रन आउट होकर लौट गए। चेस करते हुए जिम्बाब्वे के बल्लेबाजों ने कमाल की बैटिंग की। शॉन विलियम्स ने पैंतालीस रन की पारी खेली। इसके बाद Sikandar Raza ने शानदार बैटिंग की। सिकंदर ने धीमी शुरुआत की, लेकिन धीरे धीरे अपनी रफ्तार बढ़ाई। सिकंदर ने उनचासवें ओवर तक बैटिंग की और अपनी टीम को जीत के करीब ले गए, लेकिन उन्हें दूसरे छोर से कोई साथ नहीं मिला। सिकंदर ने पचानवे बॉल में एक सौ पंद्रह रन बनाए और इंडियन बॉलर्स को प्रेशर में डाल दिया। सिकंदर के आउट होने के बाद जिम्बाब्वे की उम्मीद और चेस दोनों खत्म हो गए। इंडिया ने मैच तेरह रन और सीरीज को तीन जीरो से जीता। इंडियन क्रिकेट टीम इसके बाद एशिया कप में हिस्सा लेने के लिए यूएई जाएगी, जहां इंडिया का पहला मैच पाकिस्तान के खिलाफ अट्ठाईस अगस्त को होगा, जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतजार है। एशिया कप के लिए Lallantop Sports की टीम ने भी खास तैयारी की है। यहाँ पर आपको पूरे एशिया कप का एकदम धमाकेदार कवरेज मिलेगा, तो हमारे चैनल को झट से सब्सक्राइब कर लीजिए। Lallantop Sports का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हम लोग सोशल मीडिया पर भी हैं, जहाँ पर आपको खेलों से जुड़े इंस्टेंट अपडेट मिलते हैं, यानी फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी Lallantop Sports मौजूद है, तो आप वहाँ भी हमें फॉलो कर सकते हैं। स्टोरी को लिखा है हमारे साथी पुनीत ने। मेरा नाम है विपिन, देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।